हेलो माई दिए श्ट्रेंट्स माई नेम एजाकाश चौत्री मैं केमिस्ट्री एजुकेटर हूँ और हम लोग केमिस्ट्री यहाँ पर इस वीडियो के मार्ण से पढ़ने वाले में तो इस वीडियो के थू वीडियो लेक्चर्स के थू मैं फ्लास्टेंट केमिस्ट्री को आ आप तभी देखें जब आपने अपना chemistry syllabus class 10 के लिए complete कर लिया है यहाँ पर हम हर चैप्टर को कुछ parts में divide करके और उसके related जो exam में पूछे जाने आपने questions हैं उनको discuss करते हैं भी अपना revision पूरा करेंगे तो इस वीडियो में हम लोग शुरू करने वादे हैं चैप्टर नमबर पूर जो है carbon and its components इस चैप्टर पूर पर पढ़ने के लिए हमें क्या क्या चीज में पता होना चाहिए तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए क्या होता है कैसे फाम होता है क्या में इसका इसका इसकी अलगा तो एक पार्ट जो हमारा dedicated रहेजा एक वीडियो जो हमारा dedicated रहेगा वो इस पार्ट को dedicated रहेगा जो क्या है को वेले, बहुत, फिर दूसरा पार्ट जो हम इसमें करने वाले हैं वो है, क्योंकि जो चैप्टर नीम है, वो क्या है, कार्बन इंडिस कंपाउंट, इसके अलावा ही मुझ सारे अलेमेंट्स हैं, लेकिन ऐसा हुई चैप्टर आपने नहीं पढ़ा गी, जैसे है आपके अप्सिजन इंडिस कंपाउंट पढ़ रहा हूं, चैप्टर हम क्या पढ़ेंगे, कार्बन इंडिस कंपाउंट, तो यूनिक बहेवियर और और कार्बन इसको डिस्कुर्स करेंगे, फिर यहीं पर हम क्या डिस्कुर्स करेंगे, कि IUPAC, नॉमेंट्लेचर जो होता है, कंपाउंट्स का, कार्बन कंपाउंट्स का, तो उस चीज को हम यहां पर डिस्कुर्स करने वालों, और जैनल प्रोपर्टीज या चैमिकल प्रोपर्टीज, जेनरल केमिकल प्रॉपर्टीज और कार्बन कमपॉंट्स इसके बाद आप इस स्रीज में जो थर्ड वीडियो आप देखेंगे उसमें हम इस चेप्टर के थर्ड पार्ट के बारे में लिस्कस करेंगे तर्ड पार्ट करेंगा कि इस चेप्टब के साक में हम ट्रॉपर्टीज kे लगो और फैसे पर्ट रहे होते हैं कुछ स्पैसिफिक करपाउंड्स करते होते हैं वह स्पैसिफिक कमपाउंड्स क्या है इफेनisstल है itinol एफेनिट एसेड है and soaps and detergents इस तरे से कम एपीं वीडियो में इस चप्टर को प्रवाइस करेंगे वीडियो सी दूरेशन 30-35 मिनट्स और रहने वाली So, in this video, we will start with the first part of this chapter which is the covalent bond So, let's start discussing about the covalent bond So, covalent bond क्या हता है? Covalent bond is formed due to shear root of the next bond आप लोग केमिकल बाँड के बारे में जानते होंगे Chemical bond क्या हता है? It is the force of attraction that holds two atoms together हमेशा क्या होगा कि दो atoms साथ-साथ हैं जो homoatomic specie हो सकते हैं या heteroatomic specie हो सकते हैं homoatomic का मर्दब क्या होगा यहांपे? homo means same जो atoms साथ-साथ हैं वो atoms एक ही element को belong करते हैं और heteroatomic में क्या होगा? कि जो atoms साथ-साथ हा रहे हैं bonding के रूप वो atoms अलग-अलग elements को belong करते हैं तो chemical bond क्या परता है? दो atoms को साथ-साथ रखता हैं और chemical bond के दो types हैं आपके ionic bond और covalent bond ही आपने से उन्रख़ा होगा उसमें से हम क्या पढ़ने वाले हैं? covalent bond covalent bond क्या होता है? it is formed by shearing of valence electrons okay तो क्या होता है कि जो भी non metals है वो क्या करते हैं? अपना update complete करने चे लिए valence electrons को share करते हैं और valence electrons को share करते हुए वो अपना update complete करते हैं या क्या होगा कि non metals ये काम आपस में कर सकते हैं non metals दूसरे non metals के साथ कर सकते हैं okay तो example इसका क्या हो जाएगा? example आपको मिल सकते हैं जैसे H2 एक molecule है okay CRA2 एक molecule है F2 एक molecule है O2 N2 ये सारी जीजें क्या होगी? homoatonic molecules हो गए इसके अलावा heteroatomic की बात करें HCl हो सकता है आपके example HF हो सकता है H2O NH3 ये कुछ molecules हैं इनके जो electron dot structures हैं वो भी हमें बनाने एक तो वो भी हम सिखेंगे जैसे क्या है कि H2 molecule है ये कैसे कौम होगा? कि hydrogen इसका atomic number है 1 और इसका electronic configuration है वो भी क्या हो जाता है 1 हो जाता है fluorine के लिए atomic number क्या हो जाता है 9 हो जाता है fluorine के लिए electronic configuration क्या हो जाती है 2,7 हो जाती है तो आपको जब की electron dot structure दिखाना है तो उसमें क्या करना होता है कि जो outer node shell है को हम क्या बोलते है valence shell बोलते है तो valence shell में जो electrons है वो क्या है? valence electrons और उन black valence electrons के बराबर हमने dots बना दो है तो ऐसे ही आप क्या गरोगे? fluorine को जब के symbolically दिखा होगे तो आप क्या गरोगे? fluorine के surrounding में 7 dots बना दो है अगर आपको oxygen को जिनूद करना है इस तरह से electron dot structure में तो आपको क्या गरना होगा? कि oxygen का atomic number है 8 oxygen की electronic configuration क्या हो जाएगी? 2,6 outer most shell में आपको कितने electron दिख रहे है? 6 electrons तो इसमें number of valence electron इतना हो गया? 6 हो गया तो ऐसे में आप क्या गरोगे? oxygen को इस तरह से oxygen का symbol यह है वो आपने लिखा और oxygen के surrounding में इस तरह से 6 dots बना दे होगे और यह आपका क्या होगे? electron dot structure और oxygen atom अब जब हमें molecules फॉर्म करने होगे तो molecules के लिए आपको क्या given होगा? क्या आपको given होगा? कि भी H2 molecule का electron dot structure दिखाना है तो H2 में hydrogen के पास कितने electron है? 1 है ऐसे कितने hydrogen है आपके पास में? 2 hydrogen है यह दोनों अपना इस इलेक्रों लेक्रों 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 करके होगे और hydrogen को अपने outermost shell में 2 electrons complete करने होगे तो यह दोनों hydrogen क्या करेंगे? अपने valence electrons को इस तरह से share कर लेंगे तो आप देखे उस diagram में कि इस hydrogen के पास भी 2 electrons है और यह दूसरा वाला hydrogen है इसके साथ की 2 electrons है तो H2 का हमने electron dot structure यहां पर देख लिया अब हम और molecules को देख देखे हैं से आपको CL2 molecule यह बना ले तो CL2 molecule के लिए क्या है? chlorine, chlorine की electronic configuration क्या हो जाएगी? chlorine diatonic number होता है 17 और इसकी electronic configuration क्या हो जाती है? 287 तो valence shell क्या हो गया? 3rd shell हो गया 7 electrons है तो valence electrons कितने हो जाएँगे? 7 हो जाएँगे तो आप chlorine को सिंबॉलिकली दिखा होगे electron symbols के साथ में तो आप क्या करोगे इसको chlorine के surrounding में इस तरह से 7 dollars बनाने हैं ऐसे एक और chlorine होगा CL2 के लिए तो आप दूसरे chlorine को भी similarly इस तरह से दिखा सकते हो ओके इस तरह से इस तरह से इस तरह से आप कैसे रिप्रेजेंट करोगे इसको हम लिखते हैं CL single bond मतलब क्या है chlorine atoms नहीं हाँ पर वन पेयर ओफ एक और को शेयर किया होगे वन पेयर शेयर किया है इसको हम क्या है इसको कैसे दिख करना है आप करेद इस chlorine single bond chlorine okay? so this is clear to you now हम एक all molecule which is ok so let's इसके बाउट ओटू मॉलिक्यूल में क्या होगा ऑक्सिजन एटम है ऑक्सिजन एटम की जो अटाउनिक नंबर है एट है इसकी एलेक्ट्रोनिक कंपिजिशन क्या हो जाएगी रूपोमर शिक्ट तो वैलेंच चेल सेक्टिंग रहेगा आपको अब कितने एलेक्ट्रोंस ति दिख रहे हैं तो ओक्सिजन के सरावंडिंग में हमें क्या करना है six dots इस तरह से बना देने अब दूसरा जो ऑक्सिजन एप वो भी अपने six electrons के साथ में आएगा उसके लिए भी अपने इस आप क्या करना है ति आपको जो औक्टेट कंप्लीट करना है मतलब eight electrons की हैं तो अ आपको जो molecule है वो कैसा दिखोगा? कि oxygen atoms जो है ये दो pair of electrons को share करते होगा आपको दिखाए देने हैं अब आप इस diagram देख सकते हो कि oxygen atom इसके अगर electrons आप count करेंगे 1,2,3,4,5,6,7,8 और ये दूस्रे वाले oxygen atom के लिए अगर आप electrons count करेंगे तो 1,2,3,4,5,6,7,8 तो हम यहांगे symbolically कैसे define लिए? O double bond O इसको कैसे पढ़ना है? Read as oxygen double bond oxygen Now, हम next molecules के बारे में try करता है जो है N2 molecules तो N2 molecules के लिए आपको कैसे अगर ना होगा? nitrogen atom है, nitrogen का atomic number क्या होता है? 7 होता है, इसका electronic configuration क्या आएगा? 2,5 आएगा nitrogen के पास valence electron कितने हो जाएगे? 5 जाएगे तो अब यहां पर आपको क्या है? कि जो sharing of electrons दिखाना है उसमें shared pair को दोनों atoms के बीच में दिखाना होता है तो आपको क्या परना होगा? जो 5 electrons यहां पहले पता करिए को कितने electrons share करना है? तो भी nitrogen को 5 electrons अल्रेट ही हैं इसके पास में 3 electrons की requirement और है मतलब 3 electrons share करना है तो आप इससार में क्या करो तो nitrogen के 2 electrons को एक तरफ करना हो और 3 electrons को एक उसरे तरफ करना हो ऐसा ही आप दूसरे time के साथ भी जलते हैं ठीक है? क्योंकि जिए वी शेयर करना है तो त seller करना हो थे time क्या करना होता है? कि जोब्हा चीज शेयर करना है जो आमने सामने रखने होते हैं ठीक है? तो बासो ही एकवा कःतम कर रहे हैं कि items को जब बिलेक्ट्रॉन share करना है तो वो क्या करना है इलेक्ट्रों को सामने सामने लेकर के आ रहे हैं, तो ऐसके में आपको ही इलेक्ट्रों डॉट टाइग्राम है, वो कैसा दीखीगा, तो अब आप इस नाइट्रोजन अटम के लिए काउंट करके देखो, और दूसरे वाले नाइट्रोजन अटम के लिए आप काउंट करके देखोंगे, तो बाहन के लिए, दोनो नाइट्रोजन के लिए अब क्या हो गए हैं, एच एलेक्रोण इच हो चुके हैं, इसको हम रिप्रेजेंट कैसे लिए बांड लाइन में, एंड ट्रिपल बांड एमें, इसको कैसे लिए पढ़ना है हैं आपको, नाइट्रोजन, ट्रिपल बांड, नाइट्रोजन, आपको, यह था है हमारे, हमारे, हमर एक मॉलीक्यूज, अब खुड़ा साह, हेट्रोजन के बारे में, बेंड देखते हैं, क्या होता हो उपके, तो, हेट्रोजन मॉलीक्यूज में, एक पामन इसवाम को लपशने पास में है, तो HCL के भी यह क्या होगा कि H, H का Atomic Number है क्या है, और Electronic Configuration भी 1 हो जाती है, तो इसका सिंबॉल आपके से लिए हो है, H and एक सिंगल टॉर आपके बिशादी है, ओके, Now, CL, तो CL का Atomic Number क्या है, 17 है, और Electronic Configuration क्या हो जाएगी, 287, ओके, तो Valence Electron 7 होगे, तो जब आप CL को बना होगे, तो CL में आपको कितना Dots दिखाने होगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7, ओके, अच्छा, अब Electron को सब Atoms के एक जैसे हैं, तो क्योंकि हम सिंबल में थोड़ा सब पर कर सके, कौन से Electrons शेयर हो रहे हैं, उसके लिए हम क्या करेंगे, कि जिस एक्टम के पास में Valence Electrons होते हैं, उसको हम क्रॉस से दिखा देंगे, और जिस एक्टम के पास Valence Electrons ज्यादा होंगे, उसको हम क्रॉस से दिखाएंगे, तो ऐसे लिए हम क्या कर रहे हैं, उसको क्रॉस से दिखाएंगे, अब क्या करेंगे, अब इसमें Electrons को क्या कर रहे हैं, तो यह Hydrogen का Electron हो गया, और यह Chlorine का Electron हो गया, और दोनों ने Electrons को ज्या कर रहे हैं, बाकी Electrons क्लूरीन के साथ में हैं, अब आप देखो हो गया, कि इस HCl molecule में CL के लिए Electrons को जाते हैं कि नी, 1,2,3,4,5,6,7,8 और इस Hydrogen के लिए 2 Electrons को जाते हैं कि नी, अब आप क्या अगर होंगे, इस score रिप्रेजेंट कर होंगे, तो add single bond CLQ, क्योंकि एक pair of Electrons में shared हैं, बात clear होती हैं सब्हें, आगे बढ़ते हैं, next molecule try करते हैं, okay, so next molecule हम ले रहे हैं, CO2, यह भी काफी पूछा जाता है, तो यहाँ पर एक atom कौन है, carbon है, carbon का atomic number क्या है, 6 है, और carbon की electronic configuration क्या है, 2,4, balance electron कितने है, carbon के पास, 4, तो आपको carbon के surrounding में क्या परना है, 4 dots दिखाना है, दूसरा आपके पास में क्या है, यहाँ पर, oxygen है, oxygen के लिए, 2 oxygen है आपके पास में, और oxygen का atomic number 8, configuration क्या हो जाएगी, 2,6, तो 6 balance electrons होगे, अब एक और चीज़ है, यहाँ पर, कि जो atom कम होता है, इस formula में, उसको हम हमेशा, बीच में रखेंगे, मेडे, ताकि बाकी सारे atoms, उस atom के साथ में connect होगे, तो वैसे मैं आप क्या करूँगे, टैले क्या लिख होगे, carbon लिख होगे, दूसरे इसके दोनों तरफ क्या लिख होगे, oxygen लिख लिख होगे, दो electron, दोनों oxygen के बाद share करना है, तो इस तरह हम यह dots बना दी, अब आप क्या करूँगे, क्या तो यहीं पे complete कर, तो नहीं तो, थोड़ा अच्छा लग, एक resistance सही से maintain करते होगे, इस तरह हम यह diagram बना सकते हैं, अब आप इस diagram में देखोगे, कि इस oxygen के लिए update complete हो चुका है, दोनों oxygen के पास में आपको 8 electrons देखेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, और अब यह बीच में अगर जो electrons हैं, कार्बन के लिए count करोगे, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, तो अब इसको diagram में आप कैसे दिखागे के, C, और यह तो carbon है, अब से oxygen क्या करेगा, double bond करेगा, तो O double bond C double bond O, इस तरह का structure बन जाएगा, अब एक और molecule आप क्या रहेगा, वो क्या रहेगा, H2O, अब H2O के case में क्या है, oxygen कम है, oxygen कम है, तो आप क्या करोगे, oxygen के साथ में इसको क्या करना है, एक one electron, दोनों hydrogen के साथ में, share करना है, तो बाकि जो six electrons हैं, उसको हम इस तरह से दिखा रहेगे, ठीक है, और hydrogen के जो electron होंगे, उसको हम प्रोस से दिखा रहेगे, और यह आपको क्या मिल गया है, आपके, H2O का है, molecular diagram, ओके, इस दिखा रहेगे हो, H single bond, O single bond, H, H, okay, now, एक और molecule है, NH3, NH3 molecule में क्या होगा, इसका जो structure है, एक nitrogen जो है, अपना one electron हर, hydrogen के साथ में share कर रहा होगा, तो आपको क्या करना होगा, इन hydrogen हो इस तरह से, और hydrogen साथ इसके, तिनों तरफ बनाऊगे, ठीक है, अब एक एक electron share करना है, तो एक और एक इस तरह से दिखा रहेंगे, बास की दो जो balance electron है, यहाँ प्यास, ओके, now, hydrogen के पास में अपना क्या है, बना दिया, तो इस तरह से यह क्या बन जाएगा, NH3 molecule बन जाएगा, जो ऐसा दिखाई देगा, इसको आप सिंबोलिकली कैसे दिखाऊ, N, single bond, H, और ऐसे कितमे H रहेंगे, आपे 3X रहेंगे, जो electron share नहीं हुएं, उस पुचा हो तो आप इस तरह से dot बना सकते हैं, उनके लिए, इसको हम दोलते हैं, loan pairs, जो bonding में पाटिस्पेट नहीं कर रहे हैं, उनने electron को आम क्या बोल इस loan pairs को लिए, so I think अब आपको ये molecular structures pair होते होंगे, हम एक दो molecules odd कर रहेंगे, जो काफी important रहते हैं, examination point of view से, वो molecules क्या है, S8, आप तो देखने को मिलेगा, S8 क्या होता है, यहाँ पर sulfur के 8 atoms है, तो sulfur का जो एक molecule बनता है, वो 8 atoms है, वो गंभाई होते हैं, और ये 8 molecules, 8 atoms कैसे गंभाई होंगे, तो एक simple तरीका है, आप कि आप क्या करों, कि 8 atoms हैं, तो 8 atoms को octagon के shape में आप इस तरह से लिख सकते हो, ठीक है, और आप क्या करों, उसी सब sulfur atoms, आप उसमें 2 electron share करते हुए, दिखाई देने चाहिए, आप अब इसमें जैसे क्या है, कि आप इस sulfur atom के लिए बात करों, तो एक electron का यहां पे, एक यहां पे, और sulfur का जो atomic number होता है, क्या होता है, 16 होता है, इसकी electronic configuration क्या हैगी, 2,8,6 का है, ओके, तो ऐसे में 6 electrons होने चाहिए था, आप तो इतने दिखाई दे गया है, 2 दिखाई दे गया है, तो बाकि 4 electrons को आप इस तरह से, बाहर की तरफ दिखाग जो one way में participate, नहीं कर रहा है, तो ऐसे में आप देख सकते हो, हर sulfur atom के लिए, जो update है, वो complete हो जाता है, मतलब हर sulfur atom के पास में, अपने 8 electrons, आ जाते हैं, by this sharing of electrons, इस चीज़ को आप पूरा systematically जहां पर कि हम bonds बनाते हैं, तो उस तरह से आप ऐसा दिखा सकते हैं, बट जो actual arrangement of sulfur atom होता है, वो किस chip में होता है, वो crown shape में होता है, ओके, तो वो crown shape कैसे बनेगी, उसको देखते हैं, इसको देखाए, crown shape होगा, तो action जो molecule है sulfur हो, आपको किस shape में देख रहा है, crown shape molecule, लेकिन ये crown shape बनाना, आपका इन electron doors के साथ में, इजी नहीं रहने वाला, इसलिए हम ये ring structure बना देते हैं, और इस ring structure को इस तरह से represent button, but actual arrangement of sulfur atom जैसा है, वो इस तरह का है, जो आपको कैसा देखा है, sulfur atoms इस तरह से, रहेंजर जैसे कोई crown रखा हो, बात clear रहती है, एक molecule और try करते हैं, जो है S6, तो S6 के piece में क्या करना होता है, कि आपको 6 sulfur atoms, 6 sulfur atoms का किस तरह का arrangement रहेगा, तो आप electron dot structure बनाने के लिए क्या करें, atoms को hexagonally arrange करें, ठीक है, और सारे sulfur atom आपस में क्या करेंगे, वन electron या वन pair of electron share करें, ओके, आपको 2 electron आपको दिखाई दे रहे है, sulfur के बागी 4 remaining electron है, उनको आप outer region में, शहांते के ये share करते हो, नहीं दिखाई दे, इस तरह से बना सकते है, तो इस तरह का आपको एक arrangement, sulfur atoms का मिलेगा, ओके, इसको हम hexagonally इस तरह से दिखा सकते है, sulfur atoms को, लेकिन ये जो sulfur atoms है 6, इनका actual arrangement आपको इस शेप का मिलेगा, इस तरह से ये क्या है, इस तरह से आपके पास में और भी कुछ example का सकते हैं, जैसे कुछ carbon compounds का हो गया, तो carbon का bounce में जैसे ch4 molecule हो रहता है, तो ch4 molecule के लिए आप क्या गर होगे, carbon के surrounding में 4 hydrogen इस तरह से दिखा सकते हैं, इसमें hydrogen के electrons को हम cross से और sulfur के carbon के electrons को हम dots से दिखाने माला हैं, तो यहां पर आप देखोगे कि यह जो carbon है, इसके लिए 8 electrons complete हो चुके हैं, ऐसे ही hydrogen के लिए, hydrogen के लिए, solid के लिए, इन सब के लिए क्या हो गया, इसे को हम C single bond H, और ऐसे 4 single bonds बना सकते हैं, ऐसे एक molecule C2H6, इसमें आप क्या गरेंगेंगे, दो carbon आपस में electrons शेयर करेंगें इस तरह से, और बाकी 6 hydrogen हैं, तो और carbon T hydrogen के साथ में आपको bond करता हूँ, दिखेएगा, इस तरह का एक structure आएगा, जिसको आप bound line में केसा दिखेएगे, इस तरह से, सिंगल bond, और आपस में 2 carbon single bond करते हैं, और बाकी दोनों carbon T hydrogen hydrogen के साथ सिंगल bond करते हैं, इस तरह का आप दिखेएगें और एक important molecule होताता है, C6H6, यहां तो क्या होगा, कि जो 6 carbons हैं, उनको आप extra only arrange कर दो, और इस तरह करना है, कि हर alternate पे आपको एक double bond के पार दिखेए, ठीक है, और 6 hydrogen है, तो हर carbon के एक hydrogen के साथ में bonded हैं, अब आप पूछेंगे कि इसका electron draw structure क्या रहे हैं, तो यह आपके लिए task रहेगा, कि आप इसका electron draw structure क्या से बनाएंगे, तो this is all about the covalent font, तो covalent font क्या होता है, sharing of electron से font होता है, जो items हैं, वो आपस में क्या करते हैं, balance electron को share करते हैं, जितने number of pairs share हो रहे हैं, वो उस bond का multiple होता है, जैसे अगर one pair हो रहा है, तो single bond को लेंगे, उसको अगर two pairs हो रहे हैं, तो double bond को लेंगे, और three pairs हो रहे हैं, तो triple bond को लेंगे, तो इस वीडियो में हमने molecules के लिए structure, try के, upload molecules को याद रखेंगे और try करेंगे, next video में हम बात करेंगे, unique behavior of carbon की, so this is the end of this video.